नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त अनुज। यार ये BIG BOSS Main Chal Kya Raha hai, आखिरकार हो क्या रहा है, कुछ ना समझ में आ रहा है ना मेकर्स को समझ में आ रहा है कि एग्जैक्टली करना क्या है। जब से ये शो स्टार्ट हुआ है इतना कुछ करने के बावजूद भी ये शो उस मुकाम तक नहीं पहुंचा है जितनी की उम्मीद थी। और ऐसा नहीं है कि कंटेस्टेंट अच्छे नहीं थे, कंटेस्टेंट भी अच्छे हैं, बट समहाउ वो कंटेंट नहीं दे पा रहे हैं। और रही बात कल के वीकेंड के वार की, तो वो तो अच्छा गया। और मेकर्स ने अभी क्या प्लान किया है कि चार लोग इस सीज़न के जाएंगे, कुछ लोग नए आएंगे, जैसे दो लोग ऑलरेडी कंफर्म हो गए हैं, अभिनव और इजाज, बचे दो, तो दो भी ऑलमोस्ट कंफर्म ही है, उसमें एक रुबीना है, दूसरी जैस्मिन है। तो ये चार को लेके आगे बढ़ना है, ये तो सर्टेन बात है कि इन चार में से कोई ना कोई विनर होगा। राहुल ऑलरेडी ऑलमोस्ट जितना इन्फॉर्मेशन मिली है कि वो ऑलरेडी आउट हो चुका है, इविक्ट हो चुका है, और निक्की भी इविक्ट हो चुकी है। बट अब आने के बाद जब ऑलरेडी सीजन का फिनाले हो गया और कुछ और नए लोगों को लाकर टीआरपी के लिए आगे बढ़ना, मुझे नहीं लगता कि अब ये सीजन बहुत ज़्यादा हिट जाएगा। बट एनी how हम देखते हैं कि अब क्या होता है, क्योंकि नए लोग आए, नए फेस आए हैं, जैसे राखी सावंत हो गई और आपका गुप्ता जी हो गए मास्टरमाइंड। क्या मसाला क्रिएट करते हैं, देखने में क्या क्या नया मिलेगा, तो ये तो वक्त आने के बाद ही पता चलेगा। हम भी आशा करते हैं कि शो जल्दी कुछ ना कुछ नया दिखाए, और जैसे पिछले सीजन में हुआ था कि टीआरपी बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गई थी, तो हम लोग प्रे करते हैं कि सीजन भी अच्छा जाए। बट अभी के हिसाब से लगता है कि सीजन में उस हिसाब से नहीं गया जैसे बिग बॉस के सीजन्स होते हैं, और लोग भी इस बार इतना खुलकर नहीं आए, सब लोग कहीं ना कहीं बहुत ही जेंटलमैन की तरह बिहेव कर रहे हैं, और जो लोग लड़ाई भी कर रहे हैं वो भी इतना ज़्यादा, उनकी लड़ाई भी इतना इम्प्रेसिव नहीं है। छोटी-छोटी बातों पे लड़ाई करना, और जहाँ लड़ाई की ज़रूरत है वहाँ वो बोलते नहीं हैं। तो आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपका क्या कहना है इस वाले सीज़न के बारे में, और जो पूरी जर्नी रही है सीज़न में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। जहाँ तक बात रही आ, राहुल की, सो राहुल भी अच्छा, आ, इतना अच्छा कैंडिडेट नहीं है, he is a good player, but उसका भी कैसा है कि कभी-कभी वो फटता है, कभी-कभी बिल्कुल शांत रहता है। उसके पास अपने मुद्दे कम रहते हैं और रुबीना के मुद्दे ज़्यादा रहते हैं, और जिस हिसाब से वो बात करता है वो ऑडियंस को कनेक्ट नहीं होता। और अभी जो अभिनव गया है तो मुझे समहाउ लगता है कि अभिनव एक अच्छा प्लेयर है, हर जगह लड़ाई झगड़े करने की ही ज़रूरत नहीं है, वो बहुत ही अच्छी तरीके से उसने गेम खेला है, और उसका जो पूरा जर्नी रही है काफ़ी ठीक रही है, वो बहुत ज़्यादा लड़ाई उसने नहीं की है, लेकिन जहाँ उसकी बात रखने का मौका आता है वो रखता भी है और अपनी बात को अच्छे तरीके से रखता है, वो ज़्यादा लाउड नहीं है, ये तो एक रियलिटी है। और बात रही इजाज की, तो इजाज भी I mean अच्छा खेला है वो, बहुत अच्छा तो हम नहीं कहेंगे बट उसका भी गेम तो ठीक रहा है। एज ए अगर ऑडियंस के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सोचूं तो बाहर से देखने में उसको अच्छा लगता है। अब बचे दो तो उसमें से ऑब्वियसली एक रुबीना तो हंड्रेड परसेंट जाएँगी जाएँगी, क्योंकि अभी पूरा शो उन्हीं के इर्द गिर्द घूम रहा है। जितना कंटेंट उन्होंने शो को दिया है एज ए सिंगल कैंडिडेट, मुझे लगता है कि इस सीजन में और किसी ने नहीं दिया है। चाहे लड़ाई झगड़ा हो या अपनी बात रखना हो, हर चीज़ में वो आगे रहती हैं, तो वो काफ़ा काफ़ी अच्छा लगता है लोगों को देखने के लिए। जैस्मीन का जैस्मीन को भी आप चाहे अच्छा समझे बुरा समझे, but in terms of content उसने भी बहुत अच्छा कंटेंट दिया है। ठीक है कि उसका दो फेस, जैसे लोग सब लोग बोलते हैं कि एक अली से आने से पहले एक अली के बाद, बट जो भी उसमें रहा है कि काफ़ी लाइमलाइट में वो रही है। उसका चाहे बबली नेचर हो, उसके बाद फिर उसका उसका पूरा नेगेटिव उसमें जाना हो, लेकिन उसने ऑडियंस को काफ़ी एंटरटेन भी किया है in somehow, maybe negative sense, but उसकी जर्नी भी अच्छी रही है। सो, ये चार फाइनलिस्ट हैं और अब आने वाले टाइम में देखना है कि जो नए लोग आ रहे हैं क्या माहौल क्रिएट होता है और किस तरह से जर्नी आगे बढ़ती है। हम तो होप करते हैं कि ये सीजन भी बहुत अच्छा सीजन जाए और खुल के लोग आए, ज़्यादा दब के ना रहें। जैसे लास्ट सीजन में लोग था, सिद्धार्थ था, आसिम था, वो बहुत खुल के सामने आते थे, अपनी बात भी रखते थे, तो ये नहीं सोचते थे लोग उनके बारे में क्या सोचेंगे। इसी तरह लोग सामने आए और छोटे मुद्दे को बड़े मुद्दा ना बनाकर जहां रियल में उनको बोलना है वहां पर अपनी बात रखें, तभी जनता उनको पसंद करेगी। Thank you so much, bye.